Hello everyone, THEPOLITICALMASTER में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों CBSE board result 2021, यहाँ दोस्तों CBSE द्वारा या आप कह सकते हैं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा 12वीं की परीक्षा परिणाम जारी करने का जो फॉर्मूला सार्वजनिक करने के बाद जो है दोस्तों अभिभावक और छात्रों के मन में इसे लेकर एक दुविधा है दोस्तों, और इसी दुविधा के समाधान के लिए छात्रों ने कुछ प्रश्न पूछे थे CBSE से, हाई कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट से। और छात्रों के जो सवाल है दोस्तों, इस सवाल आपको जानना चाहिए, बहुत ही ज़रूरी है। और छात्रों के सवाल के जवाब में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट और CBSE ने क्या उत्तर दिए हैं, इसको भी आपको जानना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखें, इसे स्किप ना करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें दोस्तों। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहले प्रश्न से जो छात्रों के मन में बना हुआ है। सवाल नंबर एक, यदि किसी विद्यार्थी ने 12वीं में प्री बोर्ड परीक्षा नहीं दी हो तो उसके 12वीं के परीक्षा परिणाम के लिए किस आधार पर 40% अंक लिए जाएंगे? ये दोस्तों छात्रों के सवाल हैं, कुछ छात्रों के। और इसके जवाब में दोस्तों CBSE द्वारा क्या उत्तर दिया गया, प्रिंसिपल द्वारा क्या उत्तर दिया गया, इसमें उन्होंने कहा है कि अगर छात्र ने 12वीं प्री बोर्ड परीक्षा नहीं दी है तो उसे अर्धवार्षिक परीक्षा के आधार पर, इंटरनल और असेसमेंट के आधार पर परिणाम बनाया जाएगा उस छात्र का जिस छात्र ने प्री बोर्ड परीक्षा 12वीं में नहीं दी है CBSE में। तो ये छात्र का जो पहला सवाल था दोस्तों पूरी तरह से क्लियर हो गया CBSE द्वारा और अन्य प्रिंसिपल द्वारा से क्लियर कर दिया गया। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों सवाल नंबर 2 की। सवाल नंबर 2 दोस्तों कुछ विद्यार्थियों ने पूछा था कि किसी विद्यार्थी ने 10वीं की परीक्षा CBSE बोर्ड से दी हो, ऐसी संभावना है कि जुलाई 31 तक रिजल्ट आ जाएगा, जैसा कि पहले भी कहा गया है कि जुलाई 31 तक जो है रिजल्ट आ जाएंगे क्लास 12th और 10th के, परंतु ऐसी संभावना नगण्य दिख रही है। जबकि दोस्तों बिहार और अन्य बोर्ड में 11वीं में आवेदन का जो समय है वो 28 जून है। तो उस छात्र की चिंता है दोस्तों कि मुझे चिंता है कि बिना 10वीं के परीक्षा परिणाम के कैसे आवेदन कर पाऊँगा। जी हाँ दोस्तों, तो इसके जवाब में क्या उत्तर मिला है दोस्तों कि आप सॉरी इसके प्रश्न के जवाब में इसके प्रश्न के जवाब में जो उत्तर मिला है अगर हम बात करें तो आप इस बारे में CBSE से संपर्क कर सकते हैं। वैसे स्टेट बोर्ड भी अपनी तिथि बढ़ा सकते हैं, 11वीं में स्कूल प्रोविजनल दाखिला भी दे सकता है। ये सवाल का जवाब निकलकर सामने आया है। यानी अभी कोई भी क्लियरिटी नहीं है कि यदि मान लो कोई छात्र जो है 10वीं क्लास में है और वो CBSE से पढ़ रहा है और CBSE बाद किसी दूसरे बोर्ड में में एडमिशन लेना चाहता है तो वो एडमिशन कैसे ले, क्योंकि प्रत्येक बोर्ड में जो है रिजल्ट, बहुत से बोर्ड में 10वीं का रिजल्ट आ चुका है दोस्तों, और वहाँ पर एडमिशन की प्रक्रिया भी स्टार्ट हो चुकी है। ऐसी स्थिति में वो छात्र क्या करे जिस छात्र को किसी और दूसरे स्टेट में किसी दूसरे बोर्ड से पढ़ाई करनी है आगे चलकर? ये सबसे बड़ा सवाल है जो अभी भी इसका जवाब नहीं मिला है दोस्तों। क्लियर? चलिए सवाल नंबर तीन की बात करते हैं। सवाल नंबर तीन जो छात्रों द्वारा पूछा गया दोस्तों वो है, अगर किसी बच्चे की दसवीं में कंपार्टमेंट आई हो, यदि किसी विषय में उस बच्चे की दसवीं की परीक्षा परिणाम तो कैसे तैयार किया जाएगा? क्या उसकी परीक्षा होगी? यदि होगी तो कब तक? क्योंकि इसे के बारे में अभी तक कोई जानकारी स्कूल की तरफ से नहीं मिली है। तो दोस्तों छात्रों का सवाल है कि अगर किसी बच्चे के दसवीं में कंपार्टमेंट आई हो, किसी विषय में अगर उसे कंपार्टमेंट आई हो तो उस बच्चे की दसवीं की परीक्षा के परिणाम कैसे तैयार किया जाएगा, राइट? और तो क्या स्कूल इसके लिए कोई पेपर लेंगे या नहीं लेंगे, इसके बारे में जो प्रश्न पूछा गया था, तो जवाब क्या मिला है दोस्तों हम बता देते हैं। तो जवाब सीधा सीधा मिला हुआ है, सिंपल सा, कि इस बारे में दिशा निर्देश का इंतजार करना हो गया नहीं, अभी भी कोई कंफर्मेशन नहीं है। कंपार्टमेंट आएगी, आपको इंतजार करना पड़ेगा, आपके एग्जाम कब होंगे कब नहीं होंगे इसके बारे में तो रिजल्ट आने के बाद जो नोटिफिकेशन आएगी दोस्तों उसी के बारे में आपको जानकारी मिलेगी उसके बाद ही। तो ये भी दोस्तों एक अभी भी एक अनसुलझा सवाल है और ये साल दोस्तों मैं कहूँगा छात्रों के लिए एक, एक ब्लैक ईयर की तरह लग रहा है कि हर बार छात्रों के इन्हीं सवालों से गुजरना पड़ रहा है। सवाल नंबर चार दोस्तों, सवाल नंबर चार जो विद्यार्थियों द्वारा पूछा गया था अभिभावकों द्वारा कि बीते साल किसी विद्यार्थी ने अगर हेल्थ इश्यूज़ के कारणों से बारहवीं की परीक्षा नहीं दी तो इस बार बारहवीं का प्राइवेट फॉर्म भरा है, तो ऐसी स्थिति में परिणाम कैसे बनेगा? क्योंकि दोस्तों किसी छात्र द्वारा अगर उसके हेल्थ इशू हेल्थ अच्छी नहीं थी तो उसने पिछले वर्ष यानी 2020 की बोर्ड परीक्षा बारहवीं की नहीं दी थी, तो इस साल उसने बोर्ड की परीक्षा प्राइवेट से दी है, तो प्राइवेट छात्रों के परिणाम कैसे जारी किए जाएंगे इसको लेकर कोई CBSE ने जानकारी नहीं दी है। क्योंकि दोस्तों CBSE ने सिर्फ रेगुलर क्लास के वाले बच्चों की जानकारी दी है, जो रेगुलर बच्चे पढ़ रहे हैं तो उनके लिए किस फॉर्मूले का आधार बनाया जाएगा पास करने के लिए, अभी CBSE ने इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी है। तो ये भी सवाल दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है जो हमें और आप सभी को सोचना चाहिए, और ख़ास तौर पर सरकार को और CBSE को कि प्राइवेट छात्रों के लिए भी कुछ जल्द से जल्द इसका सोल्यूशन निकाला जाए। सवाल नंबर पाँच दोस्तों महत्वपूर्ण सवाल है कि क्या CBSE प्राइवेट और कंपार्टमेंट छात्रों की परीक्षा कराएगा? यदि कराएगा तो कब तक कराएगा दोस्तों? तो जवाब में दोस्तों क्या दिया गया है, जवाब में दिया गया कि हाँ जो CBSE है यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड परीक्षा तो कराएगा, लेकिन कब कराएगा इसके लेकर कोई दिशा निर्देश जारी नहीं किए गए हैं। हो सकता है मे बी जो कयास लगाया जा रहा है कि 15 अगस्त से लेकर 15 सितंबर तक प्राइवेट छात्रों और कंपार्टमेंट छात्रों की परीक्षा कराई जाएगी। अब उसका रिजल्ट कब आएगा, उनके पेपर कब होंगे, फिर एडमिशन कैसे होंगे, इसके बारे में कोई जानकारी भी CBSE द्वारा नहीं दी गई है। बेहतर होता इन पांचों सवालों के जवाब दोस्तों CBSE या हमारे शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल जी किसी समय निकाल कर एक दिन सभी सवालों के जवाब दें और छात्रों के जो अंदर प्रश्न है उन प्रश्न को शांत कर दिया जाए ताकि वो सही और सुरक्षित तरीके से अपने दिमाग को और पढ़ाई में लगा सकें। चलिए, ये तो रहे दोस्तों पांच सवाल जो आपको जानना बेहद ज़रूरी था, मैंने सोचा आपको ज़रूर बता दिया जाए। दोस्तों एक खुशखबरी भी आपको बता देता हूँ। खुशखबरी क्या है कि गुड न्यूज़ फॉर स्टूडेंट्स, यानी रिजल्ट से पहले रिजल्ट देख सकते हैं विद्यार्थी। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली हाई कोर्ट में एक पिटीशन दायर की गई है और उस पिटीशन में यह सुप्रीम दिल्ली हाई कोर्ट में ये कहा गया है कि जो छात्र यदि अपने रिजल्ट से नाखुश हैं, यदि जब सभी नंबरों को टोटलिंग कर ली जाएगी, नंबरों को पूरा तैयार कर लिया जाएगा, तो छात्र जो है अपने नंबर देख सकते हैं। ऐसे कोई सिचुएशन दी जाए छात्रों के लिए। तो दोस्तों ये बहुत अच्छी खबर है, यदि छात्रों को पहले ही नंबर दिखा दिया जाए रिजल्ट से पहले तो छात्र संतुष्ट हो जाएंगे, यदि संतुष्ट नहीं होंगे तो उनकी परीक्षा उसी आधार पर ले ली जाएगी। तो ये एक अच्छी खबर है दोस्तों, और ये अगर ऐसा हो, ऐसा हो जाता है तो ये CBSE के इतिहास में पहली बार होगा कि छात्र जो है रिजल्ट आउट होने से पहले ही अपना रिजल्ट देख लेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आप लोग पेशेंस बनाए रखिए, अपनी पढ़ाई को अनवरत रूप से जारी रखें। जो भी आप कंपटीशन के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या किसी एंट्रेंस एग्जाम की, उस पर लगातार फोकस करते रहिए। रिजल्ट दोस्तों जब आ जाएगा तो आ जाएगा। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दें दोस्तों। यदि आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। हमें यूट्यूब पे सपोर्ट करने के लिए बहुत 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 धन्यवाद दोस्तों। ऐसे में सपोर्ट करते रहिए। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।